नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि PT kya hoti hai और kaise work karti hai. और जो potential transformer होता है उसको हमें पैरेलली में कनेक्ट करना होता है, लेकिन जो हम सब स्टेशन में यूज़ करते हैं, जो बड़े-बड़े सब स्टेशन होते हैं वहाँ पर PT को यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर न्यूट्रल नहीं होता है, वहाँ पर सिर्फ फेस होता है। तो हम इसको पैरेलली कनेक्ट कैसे करते हैं, तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो और इससे पहले जो हम वीडियो लेके आए थे उसमें हमने सीटी को जाना था और उसके पहले जाना था हमने आइसोलेटर को, तो जो कि सब स्टेशन में यूज़ होते हैं ये सारे इक्विपमेंट। तो जो भी दोस्त इसके बारे में जानना चाहते हैं तो वो वीडियो को देख सकते हैं, हम डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो बात करें PT की, तो potential transformer जो होता है वो हमारा काम करता है, हमारे जो वोल्टेज है, जो हाई वोल्टेज होता है उसको मेज़र करने के लिए हमारी हेल्प करता है। तो सबसे पहले बात करें PT होता क्या है, तो PT एक instrument transformer है जिसको हम potential transformer भी बोलते हैं। ये work karta hai बिल्कुल transformer की तरह, जिस तरह transformer work karta hai उसी तरह ये भी work karta hai और ये एक स्टेप डाउन transformer होता है। तो इसको हम यूज़ क्यों करते हैं, इसका क्या यूज़ होता है, तो वो हम आपको बता दें कि जो potential transformer होता है वो हमारा यूज़ होता है जो हमारी हैवी वोल्टेज होता है, जहाँ जहाँ जो है हाई टेंशन लाइन होती है या सब स्टेशन होते हैं, तो जहाँ पर हमें वोल्टेज को मेज़र करना होता है, जो हैवी वोल्टेज होता है उसको मेज़र करना होता है, तो उसके लिए हम इस PT का यूज़ करते हैं, क्योंकि PT जो है वो हमारी हेल्प करती है उस हाई वोल्टेज को मेज़र करने में। PT खुद ही वोल्टेज को मेज़र नहीं करती है, मेज़र करने के लिए हमें वोल्ट मीटर का यूज़ करना पड़ता है। तो चलिए हम इसकी वर्किंग को समझ लेते हैं। तो जो potential transformer होता है वो स्टेप डाउन transformer की तरह ही काम करता है। तो इसको भी हम उसी प्रकार से बनाते हैं जिस प्रकार से transformer को बनाया जाता है। तो पहले, सबसे पहले इसको कोर को बनाया जाता है और कोर को बनाने के बाद उस पर बाइंडिंग को लपेटा जाता है। तो जो प्राइमरी बाइंडिंग होती है इसकी PT की, तो उसमें बहुत से टर्न्स होते हैं, बहुत सारे टर्न्स होते हैं, लेकिन जो इसकी सेकेंडरी बाइंडिंग होती है उसमें कम टर्न्स को रखा जाता है, जिससे क्या होता है जो वोल्टेज है वो हमारे सेकेंडरी में बहुत कम हो जाता है। तो जैसे ही हमारे जो हमने वोल्टेज को दिया, प्राइमरी में अगर वोल्टेज को देंगे तो जो हमारी कोर लगी हुई है उसमें एक एमएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगा। तो वो एमएमएफ प्रोड्यूस होके जो फ्लक्स है, जो हमारा मैग्नेटिक फ्लक्स बनेगा, वो जाके हमारे सेकेंडरी से गुजरेगा, क्योंकि ये घूमने लगता है, गोल चक्कर लगाने लगता है उस कोर्स में। तो वहाँ पर दूसरी साइड हमारी सेकेंडरी बाइंडिंग कनेक्ट है, तो उसमें जो वोल्टेज और करंट को उत्पन्न कर देगा, वहाँ पर उसको जनरेट कर देगा। तो जो सेकेंडरी बाइंडिंग है उसमें टर्न्स कम है, तो उससे क्या होगा, जो वोल्टेज है वो बहुत कम हो जाएगा। और जो हमारा PT का रेशो होता है वो हमारा बटे एक सौ दस में होता है, कोई भी PT होती है, प्राइमरी में कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो सेकेंडरी होती है उसमें बटे एक सौ दस होता है। तो मान लीजिए किसी PT को हमने डिज़ाइन किया है तैंतीस के वी के लिए, तो इसका जो PT का रेशो होगा वो तैंतीस के वी बाई एक सौ दस वोल्ट होगा। तो मान लीजिए अगर जो PT है उसमें तैंतीस के वी वोल्टेज फ्लो हो रहा है प्राइमरी बाइंडिंग में, तो इसकी जो सेकेंडरी बाइंडिंग है उसमें सिर्फ एक सौ दस वोल्टेज ही प्रोड्यूस होगा, रन करेगा।
तो इसके साथ जुड़ा होगा जो मीटर जुड़ा होगा, वोल्ट मीटर जो जुड़ा होगा, वो भी हमारा सेम रेशो का होगा, तैंतीस के बी बाई एक सौ दस वोल्ट। तो वोल्ट मीटर क्या करेगा, जो हमारा लाइन में वोल्टेज है, अगर तैंतीस के बी वोल्टेज है वो लाइन में है, तो वही वोल्टेज हमें वोल्ट मीटर में दिखाई देगा और जो सेकेंडरी में जो 110 वोल्टेज फ्लो हो रहा था वो हमें नहीं दिखाई देगा। तो ये वोल्टेज वोल्ट मीटर होता है वो ये कन्वर्ट करता है, जितना वोल्टेज हमने उसको कम किया है, लेकिन जो वोल्ट मीटर है वो कन्वर्ट कर लेता है, तो जो सेम वोल्टेज होता है, रियल वोल्टेज होता है, वही हमें दिखाता है लाइन का, ठीक है। तो इसीलिए जो वोल्ट मीटर है वो हमें भी सेम रेशो का लेना होता है, जिससे वो अच्छे से कन्वर्ट कर सके, सेम जो सही वोल्टेज है वो हमें दिखा सके। तो इसके बाद रह गया था हमारा लास्ट पॉइंट कि जो potential transformer होता है, हमने सब स्टेशन में देखा है, तो उसमें सिर्फ एक वायर कनेक्ट दिखाई देता है, दूसरा वायर जो न्यूट्रल है वो हमें कहीं कनेक्ट दिखाई नहीं देता है, उसमें सिर्फ एक ही वायर कनेक्ट दिखाई देता है सब स्टेशन में। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो PT का प्राइमरी वाइंडिंग होती है उसके एक पॉइंट में हम फेस देते हैं, जो भी फेस के लिए हम लगा रहे हैं PT को वो फेस दे देते हैं, और दूसरा जो पॉइंट रहता है हमारा प्राइमरी वाइंडिंग का उसको ग्राउंड कर देते हैं, तो इससे वहाँ से न्यूट्रल मिल जाता है, तो ये जो प्राइमरी वाइंडिंग है वो चार्ज हो जाती है और इसकी जो सेकेंडरी वाइंडिंग होती है उसमें हम वोल्ट मीटर को कनेक्ट कर देते हैं, तो जो वोल्टेज जो भी प्रोड्यूस होता है वो हमें वहाँ पर शो करता है। दोस्तों हम आशा करते हैं कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। अगर अब भी आपको इस टॉपिक पर कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, उसमें हम आपको जवाब ज़रूर देंगे। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें, और जो भी दोस्त चैनल पर नए हों तो वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें इस टॉपिक की उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में।